Hello everyone, this is Rahul Vishwakarma and I am back again. So इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं चैप्टर नंबर फोर, जिसका नाम है इंट्रोडक्शन टू माइक्रो कंट्रोलर। और एक चीज़ और बता दूं आपको, ये पेपर टू का सबसे ईजीएस्ट बोल सकता हूँ, सबसे ईजीएस्ट चैप्टर है, सबसे ईजी चैप्टर है। इसमें आप अपने मन से बहुत कुछ लिख सकते हो। और ये जो चैप्टर है इसमें ये आपको दिला सकता है कितने मार्क्स, आठ मार्क्स। टोटल कितने मार्क्स का आता है ये, आठ मार्क्स का आता है, ठीक है। आठ मार्क्स में से टोटल एट मार्क्स का ये चैप्टर आने वाला है। एट में से आपका एक क्वेश्चन आता है चार मार्क वाला, ठीक है, एक क्वेश्चन आता है आपका तीन मार्क वाला और एक क्वेश्चन आएगा एक मार्क वाला। टोटल मिला के बन जाएंगे आपके आठ मार्क। ऑलराइट, ये चैप्टर आप करके जाओगे तो आपका आठ मार्क फिक्स हो जाता है। और बहुत ही ईजी चैप्टर है, कुछ है नहीं, अपने वर्ड्स में भी लिख सकते हो। इसमें भारी भारी जो टर्म्स है बाकी चैप्टर्स में, इसके पहले वाले में जो पढ़ा है उसमें भी बहुत सारे टर्म्स इसमें बहुत कम है, ठीक है। इसकी जो लैंग्वेज है चैप्टर की बहुत ईजी है। तो ये चैप्टर है इस मेरे हिसाब से आप कर लेना, एक घंटे में आपका जाते जाते भी करके जाओगे तो भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये चैप्टर आप बहुत ही आराम से कर सकते हो। Introduction to microcontroller, chapter का नाम है introduction to microcontroller. Raspberry Pi ले लो, यस, तो रास्पबेरी पाई भी एक तरह का माइक्रो कंट्रोलर बोल सकते हो, ठीक है, माइक्रो कंप्यूटर बोल सकते हो। तो माइक्रो कंट्रोलर क्या होता है, एक तरह का माइक्रो कंप्यूटर ही होता है, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर क्या होता है, एक तरह का माइक्रो कंप्यूटर ही होता है। माइक्रो कंप्यूटर क्यों होता है, क्योंकि ये बहुत जगह यूज़ होता है ना, आपके डेली लाइफ आप देख लो, अपने डेली लाइफ में ये चीज़ें यूज़ होती है। फॉर एग्जांपल वॉशिंग मशीन ले लो, वॉशिंग मशीन के अंदर जो कंट्रोलर होता है पूरा ऑटोमेटिक कट होता है, ठीक है, उसका जो वाटर डिटेक्शन होता है वो सब किसके थ्रू होता है, वो सब माइक्रो कंट्रोलर के थ्रू होता है, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर में क्या क्या होता है, जैसे कोई कंप्यूटर में क्या क्या होता है, कीबोर्ड होता है, स्क्रीन होता है, मॉनिटर होता है, फिर इसके अंदर उसका प्रोसेसर हो गया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती है। वैसे ही माइक्रो कंट्रोलर में भी ये सारी चीज़ें होती है। पूरा एक जो कंप्यूटर का सेटअप होता है ना, वैसे ही कम जो माइक्रो कंट्रोलर होता है ये छोटा कंप्यूटर मान लो इसके अंदर, ठीक है। तो जैसे कि आप आपका ये ले लो, क्या बोलते हैं, वॉशिंग मशीन ले लो, तो उसमें भी डिस्प्ले होता है छोटा सा, तो समझ लो आपका छोटा मॉनिटर है। फिर इसके बाद उसमें भी कीबोर्ड, मतलब उसमें भी इनपुट देते हो ना आप कि आपको कितने पे उसको घुमाना है, आपका कपड़ा कितने पे धोना है, स्पीड आप सेट कर सकते हो, तो वो आप इनपुट दे रहे हो, समझ लो कीबोर्ड है वो सब, ठीक है। उसके थ्रू आप क्या कर रहे हो, इनपुट दे रहे हो अपने मशीन को, तो वो सब माइक्रो कंट्रोलर के पास जाता है, ठीक है। तो अब इसके अंदर और क्या होता है, इसके अंदर माइक्रो प्रोसेसर होता है, छोटा प्रोसेसर होता है जो आपके डेटा को प्रोसेस कर सकता है। ये बहुत इसमें जो जो स्पेस होता है ना, रैम और रोम भी होता है इसके अंदर, ठीक है। तो मोस्टली प्रोसेसिंग कहाँ होता है, रैम के अंदर, राइट। तो इसके अंदर रैम और रोम भी होता है, लेकिन बहुत छोटा होता है, ठीक है।
रोम मतलब आपका जो एक्चुअली डेटा को स्टोर करता है, जैसे आप फोटो जो स्टोर करते हो डिस्क में, तो वैसे इसके अंदर भी होता है, बहुत छोटा सा स्पेस होता है, क्योंकि इसके अंदर आप इसमें इसमें आप तो फोटोज सब स्टोर नहीं करते बट उसमें से भी इनपुट देते हो, राइट, कि पंद्रह की स्पीड पे चलाना है कि पाँच की स्पीड पे चलाना है कि दस पे दस के स्पीड पे चलाना है, तो उसके लिए वो सारी डेटा को जो छोटा मोटा कैलकुलेशन होता है ना उसमें डेटा में स्टोर होता है। तो बेसिकली मेरा कहने का ये मतलब है कि जो माइक्रो कंट्रोलर होता है वो छोटा कंप्यूटर होता है जिसके अंदर पूरा सेटअप होता है, रैम का, रोम का, फिर इसके बाद तुम्हारा इनपुट आउटपुट होता है, इसके अंदर डिस्प्ले होता है, ये सारी चीज़ होती है, बट छोटा छोटा कंप्यूटर होता है सर, ठीक है। Sir which is more fast, micro controller और माइक्रो प्रोसेसर? माइक्रो प्रोसेसर पूरा कंप्यूटर नहीं होता, माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर को आप कंपेयर नहीं कर सकते। माइक्रो प्रोसेसर, माइक्रो कंट्रोलर के अंदर माइक्रो प्रोसेसर होता है, ठीक है। तो माइक्रो प्रोसेस जो माइक्रो कंट्रोलर होता है बहुत छोटा कंप्यूटर, तो छोटे टास्क के लिए बनाया गया है, ठीक है। जैसे वॉशिंग मशीन होता है, रिमोट हो गया, टीवी का रिमोट हो गया, ठीक है, ये सारी चीज़ों के लिए बनाया गया है। तो इसलिए इसके अंदर जो प्रोसेसर होता है ना बहुत छोटा होता है, तो वो उतना फास्ट नहीं होता है, छोटे मोटे प्रोसेस करने के लिए बनाया जाता है, ठीक है। साउंड नहीं आ रहा है, क्या बात कर रहे हो, साउंड नहीं आ रहा है क्या? कंफर्म करो चैट बॉक्स में साउंड आ रहा है कि नहीं आ रहा है। सर अभी इसके बाद आपसे कब सीखेंगे? इसके बाद अगर आपको कोडिंग में इंटरेस्ट है तो मैं कोर्स लाने वाला हूँ वेब डेवलपमेंट का, H T M L, C S S, JavaScript का। उसके बाद मैं को, कोर्स लाने वाला हूँ आपका एप्लीकेशन डेवलपमेंट का, यानी कि एंड्रॉयड और आई ओ एस एप्लीकेशन कैसे डेवलप किया जा सकता है, ठीक है। उसके बाद बहुत सारे और कोर्सेज, सी प्लस प्लस का ऑलरेडी कोर्स चालू है, उसको कंप्लीट करना है। फिर सी का कोर्स आने वाला है, जावा का आने वाला है, पी एच पी का आने वाला है, ठीक है। तो ये सारे बहुत सारे कोर्सेज आने वाले हैं, आप वहाँ पे भी सीख सकते हो। आ रहा है, आ रहा है आवाज़, ठीक है। डिस्टिंग्विश आता है माइक्रो कंट्रोलर, डिस्टिंग्विश आता है micro controller and micro processor के बीच, नहीं आता है ऐसा कुछ क्वेश्चन, मैंने बहुत रेयर मतलब देखा नहीं है, अगर है तो भेज दो मैं आपको। सर मीटअप कब है? कल मैं सोच रहा हूँ आफ्टर एग्ज़ाम, आपका जब एग्ज़ाम ख़त्म होगा उसके बाद मिलते हैं, ठीक है। सर पेड लोगे क्या? मोस्टली फ्री रहेगा यार, मोस्टली फ्री रहेगा, बहुत मतलब मैं ट्राई करूँगा मोस्टली फ्री रखने के लिए, देखूँगा। पेड कोर्सेज का बनाने का भी तो कोई प्लान नहीं है। Prachi congrats for twenty one thousand, thank you so much Prachi. Sir ये सब फ्री रहेंगे क्या? यस, मोस्टली अभी तक को, मेरा कोई प्लान नहीं है पेड कोर्स बनाने के लिए। टीपीएस में है, लेकिन टीपीएस में लेकिन वो देखो लास्ट ईयर के क्वेश्चन में मतलब आए हैं क्या, ठीक है, लास्ट ईयर पेपर्स में आए क्या, पी वाई की, पी वाई क्यू चेक करो उसमें आए हैं क्या।
तो एमसीक्यू में क्वेश्चन लिखना जरूरी है, यस लिखना जरूरी है सर, पेड चलेगा, ठीक है। देखेंगे यार कुछ ऐसे मोस्टली मैं ट्राई करूंगा जो बेसिक चीज़ें हैं वो तो फ्री रहे ताकि सबको पढ़ने मिले। मैं चाहता हूँ मोस्टली चीज़ें फ्री में तुमको दूँ, ठीक है। जहाँ पे मुझे लगे कि मैं कोई टीचर हायर करके पढ़ाने वाला हूँ, उसको पैसे देने पड़े, जहाँ पे मुझे लगे मुझे खर्चा करना है वहाँ पे मैं थोड़ा बहुत ही मिनिमम अमाउंट रखूँगा, ठीक है। बहुत सौ, दो सौ, पाँच सौ, ज़्यादा ज़्यादा कोर्स पाँच सौ का रहेंगे, ऐसा ट्राई करूँगा, ठीक है। इससे ज़्यादा कोर्स नहीं बनाऊँगा। और उसमें मैं ये भी सिखाऊंगा कि वो पाँच सौ का आपको पचास हज़ार कैसे करना है, ऑलराइट। वो पाँच सौ को पाँच लाख में कैसे कन्वर्ट करना है, पाँच पचास लाख में कैसे कन्वर्ट करना है, ये सारी चीज़ें भी सिखाऊंगा कोर्स में, ठीक है। अगर पेड कोर्सेज बनाऊंगा तो ऐसे मतलब अगर पेड रहेंगे कोर्सेज तो उसमें ऐसे सिखाऊंगा वो पाँच सौ आप पाँच सौ का आप उसका दस गुना कैसे कमा सकते हो, ठीक है। ऑलराइट, तो माइक्रो कंट्रोलर समझ गए क्या होता है, बेसिकली मोटा मोटा समझ गए कि माइक्रो कंट्रोलर होता क्या है। छोटा सा कंप्यूटर होता है जिसके अंदर क्या होता है, माइक्रो प्रोसेसर होता है, रैम होता है, रैम रोम होता है, कीबोर्ड होता है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस होते हैं उसके अंदर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें होती हैं माइक्रो कंट्रोलर के अंदर, ठीक है। सर वो डिफरेंस 2022 में आया है और एंड मैंने देखा नहीं एक्चुअली 2022 का मैंने पीवाई की डाला देखा नहीं है, फिर भी आप वो अपने मन से भी लिख सकते हो डिफरेंस। अभी जो मैं पॉइंट बताऊंगा ना उसके हिसाब से तुम डिफरेंशिएट कर सकते हो। जैसे माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है, एक फुल कंप्यूटर फुल कंप्यूटर नहीं होता है। माइक्रो कंट्रोलर क्या होता है, एक फुल फ्लेश छोटा कंप्यूटर होता है। ये सारे पॉइंट लिख सकते हो। माइक्रो प्रोसेसर में रैम रोम नहीं होता है, माइक्रो माइक्रो प्रोसेसर के लिए अलग से एक्सटर्नल रैम लगाना पड़ता है। माइक्रो कंट्रोलर में क्या होता है, उसके अंदर ही रैम रोम होता है, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर में आप डेटा को स्टोर नहीं कर सकते, लेकिन माइक्रो कंट्रोलर में आप डेटा को स्टोर कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें, ये पॉइंट अपने मन से भी बना सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चन जो बहुत सारी चीज़ें पढ़ने के बाद अपने मन से बना, तीन चार पॉइंट तो मैंने अभी बता दिया तुमको, और भी अभी जो पढ़ेंगे माइक्रो कंट्रोलर डिटेल में तो वहाँ पे आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट लिख सकते हो, माइक्रो कंट्रोलर जो होता है छोटे छोटे जो डिवाइसेस होते हैं, कहाँ कहाँ यूजेज होता है, जैसे रिमोट में होता है, वॉशिंग मशीन में होता है, कीबोर्ड के अंदर भी माइक्रो कंट्रोलर यूज़ होता है, ये सारी चीज़ें लिख सकते हो। बट माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है, बड़े बड़े कंप्यूटर्स के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। बड़े बड़े प्रोसेसिंग पावर अगर चाहिए वहाँ के लिए यूज़ किया जाता है। ये सारे पॉइंट्स अपने मन से भी लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि यार जो बुक में दिया है वही पॉइंट लिखना है, ठीक है। हम लोग बहुत स्मार्ट, मतलब हम लोग स्मार्ट जनरेशन में, राइट, हम लोग कुछ भी लिख सकते हैं, ये सारी चीज़ें खुद से भी कर सकते हैं।
What is microcontroller, explain in short, write one, write a note on complete microprocessor system, ठीक है। ये दो क्वेश्चन टाइप मतलब इंट्रोडक्शन टाइप था, तो इसको कैसे लिखोगे, तो जो मैंने बताया आपको वही लिखना है, ठीक है। जो मैंने बताया ओवरऑल, जो ओवरव्यूज बताया मैंने, वही आपका माइक्रो कंट्रोलर। अब microcontroller is a complete microprocessor system, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर क्या होता है, एक कंप्लीट माइक्रो प्रोसेसर। इसको कंप्लीट माइक्रो प्रोसेसर क्यों बोला है, क्योंकि इसके अंदर सब कुछ होता है ना, जो एक कंप्यूटर के लिए चाहिए वो सब कुछ होता है, लेकिन एक सिंगल माइक्रो प्रोसेसर के अंदर सब कुछ नहीं होता है। उसके लिए जो RAM, ROM, input output devices और जो स्क्रीन, पेरिफेरल डिवाइसेस, वो सब अलग से ज्वाइन करना पड़ता है, ठीक है। Consisting of microprocessor limited amount of, इसमें क्या होता है, छोटा रैम रोम होता है, रोम मतलब डिस्क, हार्ड डिस्क होता है, या फिर ई प्रोम बोलते हैं। ई प्रोम मतलब इरेजेबल, पी मतलब प्रोग्रामेबल रोम, ठीक है, जिसको आप इरेज करके उसमें नया डेटा भी डाल सकते हो। ऐसे भी रोम होते हैं जिसको इरेज नहीं कर सकते जिसका डेटा, लेकिन ऐसे भी रोम होते हैं जिसमें आप डेटा को इरेज कर सकते हैं, ई पी, ई प्रोम बोलते हैं उसको। तो ई पी मतलब इरेजेबल, पी मतलब प्रोग्रामेबल रोम। उसके बाद रैम मतलब रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। फिर इसके बाद इनपुट आउटपुट पोर्ट्स होते हैं जिसके अंदर आप इनपुट आउटपुट डिवाइसेस कनेक्ट कर सकते हो। मोस्टली जो माइक्रो कंट्रोल होता है उसके अंदर एलईडीज कनेक्ट किया जाता है, ठीक है, इंडिकेटर्स जो बोलते हैं। Built on a single integrated circuit, हम मैंने आपको जो सर्किट दिखाया है उसके ऊपर सब कुछ होता है, इनपुट आउटपुट पोर्ट होता है, रैम होता है, रोम होता है, ठीक है, इसलिए इसको बोलते हैं कंप्लीट माइक्रो प्रोसेसर सिस्टम, ठीक है। अब microcontroller is in fact a micro computer, मैंने बोला था आपको एक छोटा माइक्रो कंप्यूटर ही होता है, but it is called so because it is used to perform control function, ठीक है। इसको कंप्लीट माइक्रो प्रोसेसर सिस्टम क्यों बोला जाता है, क्योंकि ये छोटा मोटा काम करता है, परफॉर्म कंट्रोल फंक्शन, कुछ भी कंट्रोल करने के लिए। जैसे अब टीवी को ऑन ऑफ करना है तो आप क्या करोगे, रिमोट से करोगे, उसके अंदर माइक्रो कंट्रोलर लगा होता है। जैसे एलईडीज लाइट आती है आजकल, उसको भी कंट्रोल करने के लिए माइक्रो कंट्रोलर यूज़ किया जाता है। जैसे आपका वॉशिंग मशीन हो गया, उसको कंट्रोल करने के लिए। फ्रिज होता है, फ्रिज के अंदर भी माइक्रो कंट्रोलर लगाता है, जिस स्क्रीन पे दिखाता है कितना टेम्परेचर है, ठीक है। ये सारी चीज़ें किसके थ्रू होती है, माइक्रो कंट्रोलर के थ्रू होती है। सर बीएससी IT या बीसीए या बीएससी सीएस ट्वेल्थ के बाद, ये मैं हम लोग चीज़ें बाद में डिस्कस करते हैं, इसके ऊपर मैंने वीडियोस भी बनाए हैं, आप जाके देख सकते हो, ठीक है। ये ऐसा पॉइंट है, इसमें बहुत बहुत डीप में बात नहीं करो तो तुम उस पर, ठीक है, आर्ग्यू करने लगोगे। Designer of microcontroller identify all the needs of build a simple microprocessor system, puts as many as possible in single IC। मतलब डिजाइन जो जिस, जिसने भी आई, जिसने भी माइक्रो कंट्रोलर डिजाइन किया उसने, ठीक है, उसने सोचा कि यह छोटा कंप्यूटर होना चाहिए जिसके थ्रू बहुत सारी चीज़ें कंट्रोल आप कर सकते हो, इसलिए जितना हो सका उसने उसमें जितना फंक्शनलिटी डालना चाहा उतना डाल सका ताकि वो छोटा कंप्यूटर बन जाए, ठीक है।
अभी आर्डुइनो बोर्ड आता है एक, आर्डुइनो बोर्ड से आप क्या कर सकते हो, रिमोट वाली कार बना सकते हो। तो ये सारी चीज़ें किससे होती है, माइक्रो कंट्रोलर के थ्रू होती है। For example microcontroller must include full और nearly full implementation of standard microprocessor, ठीक है। तो माइक्रो कंट्रोलर के अंदर मोस्टली क्या होना चाहिए, एक स्टैंडर्ड माइक्रो प्रोसेसर, मतलब स्टैंडर्ड मतलब फुल फ्लेज माइक्रो प्रोसेसर नहीं, फिर भी एक स्टैंडर्ड जिसमें बेसिक कैलकुलेशन कर सके। रोम होना चाहिए, ई प्रोम, रैम या पैरेलल इनपुट और ports, timer and clock, serial ports. Basically कहने का मतलब कंप्यूटर के अंदर जो भी चीज़ें होती है वो छोटे छोटे अमाउंट में होना चाहिए, छोटे छोटे पार्ट्स में होना चाहिए, ठीक है। तो वो एक माइक्रो कंट्रोलर कहलाएगा। छोटा सा रैम होना चाहिए, छोटा सा रोम होना चाहिए, ठीक है, सब बाइट्स में होता है सब। अब microcontroller is more complex than the microprocessor. तो माइक्रो कंट्रोलर जो होता है उसके अंदर देखो सब कुछ होता है, right, RAM, ROM, input input output port होता है, माइक्रो प्रोसेसर भी उसके अंदर, उसी के अंदर होता है। इसलिए ये किसी भी माइक्रो प्रोसेसर से ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होता है, क्योंकि एक ही सर्किट में, एक ही चिप में आपको सब कुछ बैठाना है, तो ऑब्वियसली वो डिज़ाइन क्या होगा, कॉम्प्लेक्स होगा, ठीक है। इसलिए देखो इंटेल, इसके दो एग्जाम्पल है, कौन कौन से माइक्रो एक, एक मार्क्स में आता है कभी कभी माइक्रो कंट्रोलर कौन क्या होते हैं, पूछ देता है कि ये माइक्रो कंट्रोलर है या माइक्रो प्रोसेसर है, ठीक है। तो क्या होते हैं 8048 और 8051, ये दो मेन होते हैं, 8048 और 8051 ये होते हैं माइक्रो कंट्रोलर। एग्जाम में वन मार्क में पूछता है, और आपको माइक्रो प्रोसेसर कभी कभी 8085, 8086 ये सब डाल के कंफ्यूज कर देगा, ठीक है। समझ में आ रहा है क्या मैं जो बोल रहा हूँ? हमारे करने का तात्पर्य आपको समझ में आ रहा है या ऊपर से जा रहा है? कंफर्म करो प्लीज चैट बॉक्स में। Sir IC means integrated circuit, yes IC means integrated circuit होता है। Define microcontroller, state any four advantage of the same over microprocessor based system, ठीक है। आपको यहाँ पे वापस बोला है कि डिफाइन माइक्रो कंट्रोलर डिफाइन करो, उसके बाद उसके चार एडवांटेजेस बता दो, किसके ऊपर, माइक्रो प्रोसेसर के ऊपर, मतलब माइक्रो प्रोसेसर से क्या एडवांटेजेस है माइक्रो कंट्रोलर के। अब ये जो पॉइंट मैं बोल रहा हूँ ना, ये वाले पॉइंट्स, ये आप वो जो डिफरेंस बोल रहे हो ना माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर में क्या डिफरेंस है, वो यहाँ ये सारे पॉइंट्स लिख सकते हो, ठीक है। समझ आ रहा है सर, वेरी गुड सर। अब तक कुछ नहीं हुआ है वो, how can I get forty plus? तो पहले तो यार फोर्टी प्लस चाहिए, थर्टी फाइव पहले मार्क्स को, को सिक्योर करो। वो कैसे करोगे, चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर फाइव फटाफट कर लो, ठीक है। थर्टी फाइव मार्क्स तुम्हारा, थर्टी फाइव टू फोर्टी बीच में उसका तुम्हारा मार्क्स आ जाएगा अगर वो कर लोगे तो। उसके बाद मैं तो बोलता हूँ तुम सेकंड चैप्टर पे जाओ। मैं आप, मैं बोला था आज के दिन तुम सेकंड चैप्टर करो, कल के दिन तुम्हारा ग्यारह बजे तक का टाइम रहता है, तो तुम ये दो चैप्टर जो बचे हैं ना इसको कल के दिन भी कर सकते हो, ठीक है।
ये वाला जो चैप्टर है, दो वाला, ये दो दो चैप्टर है, इसको कल भी कर सकते हैं। कल सुबह उठ के अगर दो चैप्टर अगर देख लोगे ना तो भी तुमको समझ में आ जाएगा, ठीक है। ये इसको ये चैप्टर, ये दो चैप्टर जो पढ़ा रहा हूँ ना, इसको पढ़ने की ज़्यादा जरूरत नहीं है, सिर्फ इसको देख लोगे तो भी समझ में आएगा। लेकिन मैं बोलता हूँ तुम सेकेंड चैप्टर को एटलीस्ट शाम तक का टाइम दो, ठीक है। लेकिन अभी अभी तुम्हारे पास टाइम नहीं, अभी पहला और पांचवा चैप्टर कर लो पहले, ठीक है। उसके बाद सेकंड चैप्टर तुम मत करना क्योंकि तुम्हारे पास बहुत कम टाइम है। तो तुम क्या करना, ये वाला चैप्टर दे देना, माइक्रो कंट्रोलर देख लेना, तो तुम्हारा एटलीस्ट फोर्टी मार्क्स और अबाउट टू फोर्टी मार्क्स तुम्हारा स्कोर हो जाएगा, ठीक। फर्स्ट, फिफ्थ और ये वाला चैप्टर देख लेना, ठीक है। उसके बाद सेकंड, उसके बाद ये थर्ड चैप्टर देख लेना, उसके बाद तुम फिफ्थ चैप्टर पे जाना, सॉरी सेकंड चैप्टर पे जाना, ऑलराइट। जो अभी स्टार्ट कर रहा है उसके लिए बता रहा हूँ, जो जो सेकंड चैप्टर कर रहे हैं उसको एटलीस्ट शाम तक सेकंड चैप्टर को टाइम दो। उसके बाद अगर टाइम मिलता है तो ये वाला चैप्टर, उसके बाद थर्ड चैप्टर देख लेना, ठीक है। सीपी का कोर्स निकालो, कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग, राइट। सीपी मतलब बहुत सारी चीज़ें होती है, तो तुम कॉम्पिटिटिव प्रोग्रामिंग बोल रहे हो या क्या बोल रहे हो। एडवांटेजेस ऑफ अब माइक्रो कंट्रोलर क्या होता है सबको पता है। अब microcontroller is a complete microprocessor system consisting of consisting of microprocessor, limited amount of ROM, RAM, parallel, जो ऊपर बोला वही पॉइंट सेम है, ठीक है। Advantages of microcontroller over microprocessor based system, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर का क्या एडवांटेज है माइक्रो प्रोसेसर के ऊपर, ठीक है। तो क्या है, the cost of microcontroller is less than the micro microprocessor based system. Microcontroller जो होते हैं ना, जो सर्किट्स आते हैं ना, बहुत सस्ते आते हैं as compare to micro processor. क्यों? अब देखो, मैं आई सेवन का दाम निकालने गया था, I I seven Intel I seven का प्रोसेसर जो होता है तो भाई उसका दाम ही साठ साठ सत्तर हज़ार उसका प्राइस ही है, तो बहुत महंगा आता है। माइक्रो प्रोसेसर जो होता है ना बहुत महंगा आता है। लेकिन ये जो माइक्रो कंट्रोलर होते हैं ना, ये सस्ते आते हैं। जैसे सेंसर वेंसर्स जो होते हैं या फिर जो रिमोट विमोट में लगते हैं ना, वो बहुत सस्ते आते हैं। दो तीन सौ का आपको रिमोट मिल जाता है, बताओ। Microcontroller has more input output component than a microprocessor based system. जो माइक्रो कंट्रोलर होता है उसमें ज़्यादा इनपुट आउटपुट कंपोनेंट होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसके अंदर इनपुट आउटपुट पोर्ट होता है, रैम होता है, रैम रोम होता है, ये सारी चीज़ होती है, इसलिए उसमें ज़्यादा इनपुट आउटपुट कंपोनेंट होते हैं than microprocessor based system. Microcontroller can use in wide variety of intelligent products such as personal computer keyboards, ठीक है। Microprocessor based systems can not be use in such intelligence product, ठीक है। तो माइक्रो कंट्रोलर जो होता है, जैसे कि बहुत अलग अलग प्रोडक्ट्स में यूज, जैसे मैंने बताया आपको फ्रिज में हो गया, आपका वॉशिंग मशीन में हो गया, कीबोर्ड जो होते हैं बहुत सारे जो अलग अलग कीबोर्ड्स होते हैं अलग अलग टाइप के, बहुत लोग मैकेनिकल कीबोर्ड लेते हैं, गेमर्स जो होते हैं, बहुत सारे प्रोग्रामर्स भी होते हैं ना जो ऑब्सेस्ड होते हैं मैकेनिकल कीबोर्ड्स के लिए। तो वो सब चीज़ों में कहाँ क्या यूज़ होता है आपका माइक्रो कंट्रोलर यूज़ होता है, ठीक है। लेकिन माइक्रो प्रोसेसर बेस्ड जो सिस्टम्स होते हैं can not be use in such intelligent. Microprocessor जो होते हैं वो अलग से सिर्फ यूज़ नहीं कर सकते उसको। कीबोर्ड वीबोर्ड में आप माइक्रो प्रोसेसर थोड़ी नहीं लगाओगे, इसके अंदर माइक्रो कंट्रोलर लगता है।
ठीक है। Many low cost products such as electronic toys, electronic drills, ठीक है, माइक्रोवेव ओवन्स, वीसीआर, ठीक है, वीडियो कैसेट रिकॉर्डर जिसको बोलते हैं, बेस्ड का micro based on micro control. ये सारी इलेक्ट्रॉनिक टॉयज यानी कि जो रिमोट कंट्रोल कार्स आती हैं, या आजकल जो बोलने वाले बहुत सारे खिलौने आते हैं, राइट, टॉप एक टॉकिंग टॉम आता था, टॉकिंग टॉम, ठीक है, वो बिल्ली आती थी, राइट। इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रिक ड्रिल्स मशीन्स होती हैं, माइक्रोवेव ओवन्स होते हैं, वीसीआर, ठीक है, वीडियो कैसेट रिकॉर्डर, ये सब क्या होते हैं, माइक्रो कंट्रोल बेस्ड होते हैं। Okay, this is not the case with micro processor based system. लेकिन ये सारे माइक्रो प्रोसेसर आप डायरेक्टली ये सब रिमोट कंट्रोल ये सब में यूज़ नहीं कर सकते, बहुत महंगा होता है ऐसा, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर यूज़ करने जाओगे तो आप लूट जाओगे, आपका घर जाएगा। What are the main advantage. अब ये सारे जो पॉइंट्स मैंने बोले ना, ये सब आप जब डिफरेंस आएगा ना, ये चारों पॉइंट चिपका देने का, ठीक है। अगर डिफरेंस आया आपको माइक्रो प्रोसेसर और माइक्रो कंट्रोलर के अंदर, तो ये सारे यही डिफरेंस चिपका दो, ठीक है, हो जाएगा आपका। समझ में आया क्या सर? एमसीक्यू में ओनली ऑप्शन लिखा या मार्क्स मिलेगा क्या? क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर लिख के लिखा रहेगा तो मिलेगा, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा यार पूरा लिख दो। मैं सजेस्ट करूंगा आप क्वेश्चन लिखो, फिर उसके बाद एक लाइन लिखने में क्या जाता है आपका, बहुत टाइम रहता है ना, तीन घंटा रहता है, तो क्या करोगे, आधे मतलब आधे लोग तो उसमें आधी नींद कंप्लीट कर सकते हैं पेपर लिखने के बाद, तो बहुत टाइम रहता है। सर आप इंद्रलोक में कहाँ रहते हो? इंद्रलोक फेज सिक्स, इंद्रलोक फेज सिक्स में रहता हूँ मैं, ठीक है। तो अगर मिलना है तो एल आर तिवारी कॉलेज के इधर हम लोग ट्राई करते हैं मिलने के लिए कल पेपर के बाद, जिसको आना है आ जाना। सर एक बार प्रोग्राम कैसे लिखते हैं वो बता दो, ठीक है। प्रोग्राम लिखने का तरीका सिंपल सा है, देखो पहले आप जो भी है निमोनिक्स लेबल एक टेबल बना लो, टेबल फॉर्मेट में लिखना, टीपीएस में आपको मिल जाएगा। और मैंने पीडीएफ में लास्ट में देखो, लास्ट के प्रोग्राम वैसे दिए। तो पहले लेबल का बना लो एक कॉलम, फिर इसका मेमोनिक्स का बना दो, फिर इसका कमेंट्स का बना दो। अगर ऑपरेशन कोड्स का जो होता है ना, ऑप कोड, अगर आपको एग्जाम में मिलता है, वो शीट मिलता है तभी बनाना उसका, नहीं मिलता तो मत बनाना, वो लिखने की जरूरत नहीं है। अगर नहीं मिलता तो लिखने की जरूरत नहीं है, मिलता है तो, तो लिख देना, ठीक है। सर मैं आधा घंटा सो के लिखा था पेपर, क्या बात है, very good total gaming. Sir अभी सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे तो नहीं होगा क्या? अप्रोक्स कितना टाइम लगेगा सेकंड चैप्टर को? देखो सेकंड चैप्टर का जो वीडियो है वो दो घंटे का है, ठीक है, सिर्फ थियरी बता रहा हूँ, थियरी वीडियो दो घंटे का है, ऑलराइट। तो दो घंटा तुम्हारा वो पढ़ने में जाएगा, उसके बाद वो शीट इंस्ट्रक्शन को वापस दो घंटा मेरे को लगता है पढ़ने में जाएगा, चार घंटा तुम्हारा मतलब थियरी प्रिपेयर करने में जाएगा, ठीक है। उसके बाद दो घंटे का प्रोग्रामिंग का लेक्चर है, वो अटेंड करोगे तो टोटल छः घंटा मान लो।
ऑलराइट, तो अगर सपोज जिसने सेकंड चैप्टर सुबह से स्टार्ट नहीं किया, मैंने वो कल का स्ट्रेटजी बताया था, अगर सुबह सुबह से अगर स्टार्ट नहीं किया है, अगर कल आपने फर्स्ट एंड फिफ्थ चैप्टर नहीं किया था, मैंने बोला था कल फर्स्ट एंड फिफ्थ चैप्टर कर लेना, आज सुबह से सेकंड चैप्टर स्टार्ट कर देना। अगर सपोज स्टार्ट नहीं किया है, अभी तक आपका सिर्फ फर्स्ट एंड फिफ्थ चैप्टर हुआ है, मैं बोलूँगा आप चैप्टर नंबर फोर कर लो, उसके बाद एक बार एक घंटा लगेगा आपको चैप्टर नंबर फोर करने में, एक घंटा लगेगा आपको चैप्टर नंबर थ्री करने में, तो यहाँ पे आपका फोर्टी मार्क्स प्रिपेयर हो जाएगा। चालीस मार्क्स, चालीस मार्क आपका फर्स्ट फिफ्थ और second, first fifth third and fourth से हो जाएगा। अब सेकंड चैप्टर जो है लास्ट के दस मार्क के लिए बचा लो, ठीक है। तो सेकंड चैप्टर अगर स्किप करोगे दस मार्क जाएगा, उसके बाद टाइम मिलता है तो सेकंड चैप्टर कर लेना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सेकंड चैप्टर इजी भी है, हार्ड भी है, नहीं पढ़ोगे उसको थोड़ा टाइम नहीं दोगे तो इजी नहीं लगेगा, उसको थोड़ा टाइम देना पड़ेगा आपको, ठीक है। ऑलराइट, चलो नहीं तो बहुत टाइम चलेगा इसमें, आपको भी पढ़ना है, right. What are the main feature of eight zero five one? Eight zero five one क्या है? आप देखो ये eight zero five one micro controller है। तो माइक्रो कंट्रोलर बहुत सारे होते हैं, एट जीरो फोर एट होता है, हाँ कहाँ गया यार, एट जीरो फोर एट होता है, एट जीरो फोर नाइन होता है, eight zero four, eight zero five zero होता है, एट जीरो फाइव वन होता है, ठीक है। ये सारे माइक्रो कंट्रोलर एट जीरो फोर एट से स्टार्ट होता है। तो इसने बोला है फीचर्स ऑफ एट जीरो फाइव वन के बताने। तो देखो माइक्रो कंट्रोल में क्या क्या होता है वही बता देना है। रैम कितना होता है, रोम कितना होता है, इनपुट आउटपुट पोर्ट कितने होते हैं, ठीक है, यही सारी चीज़ आपको बतानी है। उसमें जो प्राइमरी, जो प्राइमरी मेमोरी होती है, मतलब तुम्हारा रैम रोम का साइज क्या होता है वो बता देना है। यही सारी चीज़ें बतानी है आपको इसके अंदर। Eight zero eight five micro controller has eight bit A L U. इसके अंदर ए एल यू, अब देखो माइक्रो कंट्रोलर मैंने बोला पूरा का पूरा कंप्यूटर होता है, तो मतलब उसमें ए एल यू तो होगा ही ना, क्योंकि उसके अंदर माइक्रो प्रोसेसर भी होता है। माइक्रो प्रोसेसर के अंदर क्या होता है, ए एल यू. ए एल यू मतलब arithmetic logical unit. Eight zero five one micro controller has an eight bit A L U, ठीक है। उसके बाद eight zero five one has four K B ROM, ठीक है, या फिर ई प्रोम। कभी कभी कोई कोई कंट्रोलर में रोम यूज होता है जिसको, जिसमें से डेटा मॉडिफाई, सिर्फ रीड ओनली होता है डेटा, उसको मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन कोई कोई माइक्रो कंट्रोलर में ई प्रोम यूज होता है जिसको बोलते हैं इरेजेबल प्रोग्रामेबल रोम, ठीक है। इसका साइज कितना होता है, एट जीरो फाइव वन में फोर के बी का होता है, ठीक है, फोर के बी। ऑलराइट, उसके बाद रैम कितना होता है वो बता दो। रैम इसका होता है वन ट्वेंटी एट बाइट्स का होता है रैम, ठीक है। हमेशा देखो आपका जो रोम होता है वो ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पर रोम देखो क्या है, फोर के बी का है, तो फोर किलो बाइट्स का है, लेकिन जो रैम है सिर्फ वन ट्वेंटी एट बाइट्स का है। ऑलराइट, उसके बाद तुम्हारा इसमें एक टाइमर इवेंट काउंटर होता है, ये 16 बिट का होता है, वो भी ड्यूल होता है, ठीक है, ड्यूल 16 बिट इवेंट काउंटर होता है, सबसे ज़्यादा इसके अंदर ही होता है। बाकी जो होता है ना 8050, 804, 4849, इसके अंदर नहीं होता है ड्यूल, सिर्फ एक ही होता है टाइमर। इसके अंदर ड्यूल 16 बिट इवेंट टाइमर होता है। और उसके अंदर इनपुट आउटपुट पोर्ट कितना साइज होता है, 32 बिट का इनपुट आउटपुट लाइन्स होते हैं, ठीक है, लाइन फॉर 4 8 बिट, मतलब एक, एक लाइन जो होता है, ऐसे चार लाइन होते हैं, ठीक है, उसमें से एक जो होता है वो क्या, कितना होता है, 8 बिट का होता है, ये भी 8 बिट का, ये भी 8 बिट का, 8 बिट, तो ये कितने हो गए टोटल एट, 32 बिट के। तो यहाँ पे बोला है 32 बिट के लाइन्स होते हैं, एक लाइन जो होता है वो 4 बिट का होता है, ठीक है। उसके बाद प्रोग्राम मेमोरी, इसके अंदर प्रोग्राम मेमोरी होता है वो कितने 64 के बी का होता है, ठीक है। एक होता है प्रोग्राम मेमोरी, एक होता है डेटा मेमोरी, इसके बारे में आगे पढ़ना है। ये होता है प्रोग्राम मेमोरी जिसको बोलते हैं रोम, इसके बाद डेटा मेमोरी होता है जिसको बोलते हैं रैम, अलग से होता है ये, ठीक है। तो प्रोग्राम मेमोरी कितने साइज का होता है, 64 के बी का, और डेटा मेमोरी भी कितने साइज का होता है ये 64 के बी का, ठीक है। सर कल के पेपर में लास्ट वाला एच टी एम एल का प्रोग्राम रॉन्ग था ना? यस, कल के पेपर में जो था वो रॉन्ग था, ठीक है। It has powerful instruction set consisting of 1 1, ये 1 मार्क में कभी-कभी आता है तो याद रखना है। It has powerful instruction set consisting of 111 instruction, ठीक है। तो मतलब एक, इसमें कितने इंस्ट्रक्शन आप इसमें होते हैं, 111 इंस्ट्रक्शंस होते हैं, ठीक है। ये याद रखना, एक 111 याद रखना, एक 1 मार्क में आता है। It has 2 external interrupts, इसमें दो एक्सटर्नल इंटरप्ट्स होते हैं। और इंटरप्ट्स क्या होता है ये मैंने फर्स्ट चैप्टर में बहुत अच्छे से समझाया। मार्क्स मिलेगा ना? यस, मोस्टली मार्क्स मिलना चाहिए मेरे हिसाब से, अगर अटेंड किया है तो। The 8085 has a clock up to 12 megahertz frequency, जो 8051 में उसमें 12 मेगाहर्ट्ज का फ्रीक्वेंसी का क्लॉक होता है, ठीक है, जिससे उसकी स्पीड पता चलती है कितनी, तो 12 मेगाहर्ट्ज का होता है। फुल फीचर्ड सीरियल पोर्ट, इसमें सीरियल पोर्ट होता है जिससे डेटा जाता है, तो ये फुल फीचर्ड सीरियल पोर्ट होता है। ये सारे आप लिख सकते हो। उसमें रैम का साइज कितना होता है, ठीक है, ए एल यू का साइज कितना होता है, रैम का कितना होगा, रोम का कितना हो गया। फिर इसमें, इसमें दो क्या होते हैं, ड्यूल दो इंटरप्ट होते हैं, ठीक है, इसमें दो इंटरप्ट होते हैं। फिर इसके बाद ड्यूल इवेंट काउंटर्स होते हैं, बहुत कितने 16 बिट का होता है। फिर इसके बाद इसमें 32 बिट का इनपुट आउटपुट लाइन्स होते हैं, हर एक लाइन जो होता है चार, मतलब चार लाइन होते हैं, उसमें 8 बिट के हर एक लाइन होते हैं। फिर प्रोग्रामेबल मेमोरी कितना होता है, प्रोग्राम मेमोरी 64 के बी का होता है, डेटा मेमोरी जो होता है वो फोर, 64 के बी का होता है, दोनों सेम होते हैं। फिर इसमें 111 इंस्ट्रक्शंस होते हैं, ऐसा लगता है इंस्ट्रक्शन नहीं सगुन है, ठीक है।
तो ये सब चीज़ें आप लिख सकते हो मेरे हिसाब से। समझ में आ गया कि आप लोग को 8051 के फीचर्स अगर आए तो लिख लेना। ये देखो कितना इंपॉर्टेंट है, मोस्टली जो 2020, 19, 18 सब में आया है, तो आ सकता है इस साल भी। ऑलराइट, उसके बाद आया देखो explain 8051 memory mapping for 8051 microcontroller with the help of neat diagram. ये होता है memory mapping. Memory mapping basically आपको प्रोग्राम मेमोरी और डेटा मेमोरी को एक्सप्लेन करना है, इसी को बोलते हैं मेमोरी मैपिंग, ठीक है। तो कभी-कभी बोल देता है प्रोग्राम मेमोरी एक्सप्लेन करो, डेटा मेमोरी एक्सप्लेन करो, या फिर बोल देगा मेमोरी मैपिंग एक्सप्लेन करो। तो कैसे करेंगे? Explain in detail how 8085 microcontroller address two separate memory spaces, ठीक है। दो ये अलग देखो वही क्वेश्चन को दूसरा घुमा के दिया है कि जो माइक्रो कंट्रोलर होता है वो कैसे एड्रेस करता है दो सेपरेट मेमोरी स्पेसेस को। तो दो मेमोरी स्पेस होते हैं इसके अंदर, एक होता है प्रोग्राम मेमोरी, एक होता है डेटा मेमोरी। प्रोग्राम मेमोरी को दूसरा नाम बोला जाता है रोम और डेटा मेमोरी को दूसरा नाम बोलता है रैम। तो जो प्रोग्राम मेमोरी में जो डेटा होता है वो होता है रीड ओनली, ठीक ठीक है। अगर सिर्फ रोम यूज़ कर रहे हो तो रीड ओनली होगा, लेकिन अगर आप ई प्रोम यूज़ कर रहे हो तो वो क्या होगा, वो इरेजेबल प्रोग्राम है, मतलब उसको आप इरेज करके उसके अंदर दूसरा डेटा यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा था किस कितने केबी का होता है प्रोग्रामेबल मेमोरी जो होता है वो 64 केबी का होता है। तो यहाँ पे आप लिख दोगे up to up to 64 के किलो बाइट्स, ठीक है, केबी अप टू 64 की के मतलब किलो, बी मतलब बाइट्स होता है, ठीक है, होता है। और तुम्हारा जो रैम होता है वो भी अप टू 64 केबी का होता है, ठीक है। तो यहाँ पे एड्रेस लिख दो 000 से लेके एफ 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 तक। अब यहाँ पे इसका मतलब होता है इसके बीच का सारा एड्रेस, ठीक है, इस पूरा एड्रेस नहीं लिख सकते इसलिए ऐसा लगा दिया है, इसके बीच का सारा एड्रेस, ठीक है। अब देखो ये जो होता है ना एक्सटर्नल रोम होता है, ये होता है क्या एक्सटर्नली, मतलब बाहर से ऐड अटैच कर सकते हैं आप, मतलब इसको एक्सपांड कर सकते हो आप। जो माइक्रो कंट्रोलर होता है उसको बढ़ा सकते हो कितने तक, 64 के बी तक बढ़ा सकते हो। और रैम को भी कितने बढ़ा कितने तक बढ़ा सकते हो, सी, तो इसलिए इसको बोलते हैं एक्सटर्नल रैम, बाहर से लगा रहे हैं इसलिए इसको बोलेंगे एक्सटर्नल रैम। ऑलराइट, उसके बाद इसमें और भी जो प्रोग्रामेबल मेमोरी होता है इसमें और भी एक्स्ट्रा चीज़ें आप कर सकते हो। कचरा पहले निकाल लेते हैं, मैं खुद कचरा करते रहता हूँ डायग्राम। ऑलराइट, तो यहाँ पे देखो वो जो यहाँ पे ये जो होता है ना फोर के बी का, इसमें जो प्रोग्रामेबल रोम होता है ना इसमें फोर के बी का इंटरनल होता है, मतलब इसके अंदर माइक्रो कंट्रोलर के खुद का फोर के बी का रैम होता है। अदर से अगर अलग से लगाना है तो आप सिक्सटी सिक्सटी फोर के बी तक आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। Up to sixty K K B of external ROM और ई प्रोम, और इसके अलावा भी आप क्या कर सकते हो, सिक्सटी के बी का और लगा सकते हो, ठीक है। तो ये देखो इसका एड्रेस लिखोगे जीरो जीरो से लेके जीरो एफ एफ तक, उसके बाद वन जीरो जीरो, इसके बाद क्या आएगा वन जीरो जीरो से लेके एफ एफ तक इसका एड्रेस लिखोगे। अब इसका मतलब मैंने बताया जो ऐसे ऐसे लगा है मतलब इसके बीच का एड्रेस रहेगा, पूरा नहीं लिख सकते इसलिए ऐसा साइन लगा दिया है, ठीक है।
अब उसके बाद यहाँ पे देखो जो रोम रैम होता है उसमें स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स होते हैं, और उसके बाद 128 बाइट्स का रैम होता है, ये हम लोगों ने देखा। इसका जो रैम होता है वो कितने बाइट का होता है, 128 बाइट का। तो ये 128 बाइट का रैम होता है। उसके अलावा स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स होते हैं। इसका भी एड्रेस लिख देना आप जीरो जीरो से लेके zero zero F seven F तक, उसके बाद एट जीरो से लेके एफ एट तक, ठीक है, बाकी का होता है ये वाला स्पेशल फंक्शन। बाकी ये वाला जो होता है जीरो जीरो से एफ एफ तक सेम ही होता है। ये डायग्राम बन जाएगा, बताओ फटाफट। ये पहले देखो ये बना देना, इसका भी 64 होता है, इसका भी 64 होता है, ये दोनों का हाइट जो होगा सेम होगा। ये बना दिया आपने। फिर इसके बाद आपने इसमें दो डब्बा, दो डब्बा, इसमें तीन डब्बा और एक्स्ट्रा बनाना है। तीन डब्बे में क्या लिखना है, इसमें फोर के बी का इंटरनल रोम होता है, या फिर ई प्रोम भी लगा सकते हो ताकि आप मेमोरी को इरेज कर सको, या फिर इसके अलावा इसमें और भी एक्सटेंड करना है तो सिक्सटी, सिक्सटी के बी का और एक्सटर्नल रोम लगा सकते हो, ठीक है। ये आप समझ गए, ये तीन दो डब्बा बन गया तीस। अब ये वाला जो रोम का, सो ये रैम का डब्बा है, इसको आप बता दो कि यहाँ पे 120 बाइट्स का रैम होता है और इसमें स्पेशल फंक्शन रजिस्टर्स होते हैं बाकी का। ये जीरो जीरो से लेके सेवन एफ तक, ठीक है, बाकी का जीरो जीरो एट जीरो से seven zero zero F eight तक, ठीक है। तो ये आपने बना दिया। वो बाकी जो मैंने बताया ना वही एक्सप्लेन करना है, जो बोला मैंने वही वापस मैं एक बार पढ़ लेता हूँ। The 8051 address has two separate memory spaces, इसमें दो सेपरेट मेमोरी स्पेसेस रहेंगे। इतना सारा डायग्राम कैसे याद रखेंगे, इतना सारा कहाँ पे, इसमें तो एक ही डायग्राम है। देखो इसमें और कोई डायग्राम मैंने बताया क्या, सिर्फ ये डब्बा ही तो बनाना है आपको, याद रह जाता है। देखो ये चीज़ें याद रह जाती है, दिमाग में कब बैठ जाएगी आपको पता नहीं चलेगा। What is E PROM? E PROM मतलब ई, ई मतलब इरेजेबल, पी मतलब प्रोग्रामेबल, रोम, ठीक है, जिसमें ऐसा रोम जिसके अंदर जो डेटा है उसको आप इरेज कर सकते हो, ठीक है, इरेज करके नया डेटा ला सकते हो, मतलब रीड और राइट दोनों कर सकते हो। बट सिर्फ रोम में क्या कर सकते हो, सिर्फ रीड कर सकते हो, उसमें राइट नहीं कर सकते, ठीक है। It has two separate memory space, दो सेपरेट स्पेस होता है, एक होता है प्रोग्रामेबल, एक होता है डेटा, डेटा मेमोरी स्पेस, ठीक है। The programmable ma'am, जो दो प्रोग्राम मेमोरी स्पेस होता है वो रीड ओनली होता है, ठीक है, जिसको रोम स्पेस बोलते हैं हम लोग। This memory space is use for storing program and variables. इसको प्रो-, जो प्रोग्राम मेमोरी स्पेस है उसमें क्या स्टोर करते हो आप, जो प्रोग्राम होता है और जो वेरिएबल का डेटा होता है वो प्रोग्राम मतलब इंस्ट्रक्शंस, ठीक है। It is possible to read program instruction from this space. आप क्या कर सकते हो, यहाँ से ऑब्वियसली यहाँ पे स्टोर करोगे तो वहीं से आप रीड करोगे प्रोग्राम के इंस्ट्रक्शन, ठीक है। But the process can not be, can not write data into this memory, लेकिन sorry the but the processor can not write data into, लेकिन ये क्या है, रीड ओनली है। ये जो रोम होता है ये क्या होता है, सिर्फ रीड ओनली है, तो इसमें आप डेटा राइट नहीं कर सकते, ठीक है।
All instruction fetches are taken from program program memory space. जितना भी इंस्ट्रक्शन आप फेच करते हो वो सारा कहाँ फेच करोगे, कहाँ से फेच करोगे, प्रोग्राम मेमोरी स्पेस से, क्योंकि वहीं पे स्टोर करोगे तो वहीं से फेच करोगे, right. The data memory space is read and write memory space. लेकिन जो डेटा जो रैम होता है वो रीड ओनली नहीं होता, रीड एंड राइट दोनों होता है, उसके अंदर रीड राइट दोनों कर सकते हैं। The processor can read data from this memory space, processor वहां से डेटा को रीड कर सकता है, and can write data to this में, और रीड एंड राइट बेसिकली दोनों कर सकता है, ठीक है। कौन, processor. It can not execute instruction from this memory space, लेकिन इंस्ट्रक्शन को वहीं से एग्जीक्यूट नहीं किया जा सकता, ठीक है। 8051 internal RAM in this memory space, ठीक है। 8051 internal RAM is in this memory space, मतलब 8051 में क्या होता है, इंटरनल रैम भी होता है कि, ऑलराइट, वो कितने साइज का होता है, 128 bytes of internal RAM provide, RAM provide general read write data storage, ठीक है। जो 128 बाइट का ये जो रैम है यही आपको क्या होता है, read write data storage provide करता है, ठीक है। अगर रीड करना है राइट करना है सब यहाँ पे होगा। Some part of this is often referred to as as a register. इसका कुछ पार्ट जो होता है ना इसको बोलते हैं स्पेशल फंक्शन रजिस्टर, जो मैंने बोला इसका जो कुछ पार्ट जो है इसको रिजर्व किया है किसके लिए, स्पेशल फंक्शन रजिस्टर के लिए। The 8051 has 28, 22 special function register. इसमें 22, ये जो स्पेशल फंक्शन रजिस्टर है कितने होते हैं, 22 होते हैं, which are not a part of 128 byte of RAM. ये 128 byte of RAM देखे उसका जगह अलग है, ठीक है। They occupy memory space from 80 से लेके F eight, F eight H तक। These registers are used for their intended purpose. इसके अलग अलग पर्पस होते हैं, अलग, इसलिए इसको बोलते हैं स्पेशल फंक्शन रजिस्टर। इसके अलग अलग फंक्शन के लिए अलग अलग चीज़ें यूज करते हैं। Okay, 4 KB program memory can be expanded by additional 64 bytes, ठीक है। ये जो रोम की बात कर रहा है, ये जो रोम है इसका जो 4 KB है, ठीक है, उसको एक्सटैंड, एक्सटेंड करके, not extend, extend करके आप सिक्सटी, सिक्सटी के बी का और इसमें जोड़ सकते हो, ठीक है। The data memory can also be expanded to 64 KB। लेकिन देखो तुम्हारा प्रोग्राम मेमोरी तुमने 64 के बी तक एक्सपांड कर दिया, लेकिन तुम क्या कर सकते हो, अलग से यहाँ पे 64 के बी का और भी एक्सपांड करने के लिए लगा सकते हो। जैसे कि तुम अपने कंप्यूटर में एक्सपांड करने के लिए आठ जी बी कभी सोलह जी बी का रैम एक्सपांड करते रहते हो सर, ठीक है। सर कितना टाइम लगेगा, बस हो गया यार, ख़त्म हो गया। इसके बाद एक लास्ट टॉपिक है, और राइट, एक घंटा होने आ गया क्या, दस पंद्रह मिनट और लग गया, दस, दस मिनट, ठीक है। Eight zero eight, eight zero five one can also be operated with the common memory. अब देखो 8051 को ना आप एक अलग से भी ऑपरेट कर सकते हो, उसको बोलते हैं विद कॉमन मेमोरी बोलते हैं उसको। In this case 8051 only has six, eight, sixty four bytes of total external memory, ठीक है। तो होता क्या है कि जो आपका 8051 है उसमें टोटल जो मेमोरी होता है वो सिक्सटी फोर के बी का होता है, राइट।
इन दिस कॉन्फ़िगरेशन एट, अगर आप कॉमन मेमोरी यूज कर रहे हो तो ठीक है, 8085 का input block of data through the serial communication, वो जो सीरियल पोर्ट होता है उसके थ्रू क्या कर सकता है, जो डेटा है उसको ला सकता है, and that data in memory, ठीक है, पोर्ट, एंड उसको क्या कर सकता है, मेमोरी में लोड कर सकता है। Then execute that data as a program, फिर उसी डेटा को एज अ प्रोग्राम रन कर सकता है जो भी कॉमन मेमोरी एरिया है वहां पे। This is called downloaded program, इसको बोलते हैं प्रोग्राम को डाउनलोड। यहाँ पे क्योंकि डेटा को क्या कर रहा है, पहले लोड कर, कर ले रहा है मेमोरी में, उसके बाद वहीं पे एग्जीक्यूट कर रहा है, इस-, इसलिए इसको बोलते हैं डाउनलोडेड प्रोग्राम। ये पॉइंट अगर हार्ड लग रहा है तो नहीं लिखोगे तो भी यहाँ पे देखो 12 पॉइंट बहुत ही इनफ है, क्योंकि ये 3 मार्क का या 4 मार्क का आएगा, तो तुमने अगर 10 पॉइंट भी लिख दिया तो, तो भी चलेगा, ठीक है। जरूरी नहीं है सारे पॉइंट लिखना, जितना याद आता है 8 पॉइंट मिनिमम तो लिख दो। अगर 4 मार्क का है, 6 मार्क का है तो चार, 6 पॉइंट लिख दो, या ज़्यादा ज़्यादा पॉइंट अगर आ रहे हैं, एक्स्ट्रा पॉइंट आ रहे हैं तो दस पॉइंट, 10 पॉइंट लिख दो, छः, आठ पॉइंट लिख दो, चलेगा। It is very common technique use to, use to change the program operating in a remote microprocessor based controller, ठीक है। अगर आपका जो माइक्रो कंट्रोलर है वो, उसका जो माइक्रो प्रोसेसर है वो रिमोट एरिया पे है, मतलब दूर है, तो उस केस में ऐसे मतलब जो डेटा है उसको डाउनलोड करके फिर उसको एग्जीक्यूट किया जाता है। Jio career freelancing job real है या fake? Freelancing job Jio career मुझे नहीं पता, मैंने नहीं देखा है। Explain in details other micro controller in 8085 family, ठीक है। अब बोल रहा है कि 8051 जो फैमिली है उसके बाकी के माइक्रो कंट्रोलर को एक्सप्लेन करो, तो ये आप खुद से पढ़ सकते हो मेरे हिसाब से। तो देखो इसकी फैमिली कहाँ से स्टार्ट होती है, 8048 से इसकी फैमिली स्टार्ट होती है, 8049, 80550, ये सारी देखो ये इसकी 8051 की फैमिली है। उसके बाद आता है 8052, ठीक है। उसके बाद है 8031, 8032, ये किसकी फैमिली है अपना, आपका 8031 है ना, ये इसका ही पार्ट है 8051 का, और 8032 है जो ये ए 8052 का ही पार्ट है। फिर इसके बाद आपका 8052, एक बार फटाफट पढ़ देता हूँ, इसके बाद 5 मिनट और लगेगा इसको कंप्लीट करने में, ठीक है। तो देखो ये आपको अगर एग्जाम में आता है कि 8051 की बाकी कंट्रोलर को, फैमिली के बाकी कंट्रोलर को एक्सप्लेन करो, तो देख लो क्या है। Intel first micro controller was 8048, पहला जो इंटेल ने माइक्रो कंट्रोलर बनाया था वो 8048 था। उसके बाद आप उसने निकाला 8089, उसके बाद निकाल 8049, उसके बाद 805। ऑल हैव आइडेंटिकल आर्किटेक्चर, बाकी जितने भी निकाला ना उसके बाद 50 तक सबका आर्किटेक्चर क्या है, सेम है, ठीक है, with the exception of memory size, ठीक है। लेकिन मेमोरी साइज इनका अलग अलग हो सकता है, लेकिन आर्किटेक्चर क्या होता है, सेम है। In this case the memory doubles, ठीक है, इन ईच केस मेमोरी, मतलब हर एक केस में क्या हो गया, सिर्फ मेमोरी डबल हो गया, लेकिन आर्किटेक्चर सेम रखा उसने।
ठीक है, जैसे 8048 सपोर्ट्स 1 के बी, ठीक है, 8048 कितना के बी का मेमोरी सपोर्ट, सपोर्ट करता था, 1 के बी का, ठीक है, इसका इंटरनल मेमोरी था। 8049 उसका डबल हो गया, 2 के बी हो गया। फिर इसके बाद 80550 में उसका 2 के बी का डबल हो गया, 4 के बी, ठीक है। फिर इसका जो 8048 है 64 बाइट्स इंटरनल रैम, इसमें कितना 48 में कितना बाइट्स ऑफ इंटरनल रैम होता था, 64 का, ठीक है, इंक्लूडिंग 32 बाइट्स ऑफ रजिस्टर या मेमोरी लोकेशंस, ठीक है, ये भी सब 64 इसमें इंक्लूड था। लेकिन जो 8049 और 805 है ना, उसमें टोटल इसमें कितना 8049 में 128 बाइट्स का रैम था और जो 8050 था उसके अंदर 256 बाइट का रैम था, ठीक है। तो यहाँ पे देखो सिंपल सा, सिंपल सी चीज राइट, 80448 में क्या था, जो आपका इंटरनल मेमोरी था वो कितना था, एक एक बढ़ते गया, 48 में 1 के बी, 49 में 2 के बी, ठीक है, 50 में 4 के बी, ठीक है। लेकिन इसमें जो रैम था, रैम भी क्या हो गया, बढ़ रहा है, 48 में 64 है। फिर इसके बाद जो तुम्हारा 49 है उसके अंदर कितना आया, 128 आया। फिर इसके बाद जो 50 आया उसका डबल हो गया, 156 हो गया, ठीक है। तो सब में देखो रैम और रोम डबल होते जा रहे हैं। ऑलराइट, ये सारी चीजें समझ में आ रही है क्या? फिर इसके बाद 8052, 8052 क्या है, ये भी इसकी फैमिली का 8051 का है। 805 is a simple expansion of 8051, ठीक है। 8051 था उसको थोड़ा सा एक्सपांड किया, मतलब उसमें रैम रोम चेंज कर दिया, दैट्स इट। जैसे 52 में 8 के बी का क्या था, रोम था, और 256 बाइट्स का क्या था, रैम था, ठीक है। 8052 allow programmer to write large program and they that can use more data, ठीक है। जो प्रोग्रामर्स थे उनको और भी फ्रीडम मिलने लगा 805 में, जिसके थ्रू क्या कर सकते थे वो लोग और भी बड़े-बड़े प्रोग्राम्स लिख सकते थे, ठीक है। जैसे फ्रिज का प्रोग्राम लिखना है, फ्रिज के अंदर माइक्रो कंट्रोलर लगाना है, तो उसमें और भी बहुत सारे फीचर्स देने हैं, तो उस केस में क्या होगा, उसमें बहुत सारा और प्रोग्राम लिखने की जरूरत पड़ेगी, राइट। उसके लिए ज़्यादा मेमोरी स्पेस की जरूरत पड़ेगी, ठीक है, और उसको रन करने के लिए ज़्यादा रैम की भी जरूरत पड़ेगी। The cost of 8052 is more than the 805, obviously इसमें ज़्यादा रैम रोम मिलेगा तो कॉस्ट भी बढ़ेगा। जैसे आप रैम रोम बढ़ाते हो, हार्ड डिस्क बढ़ाते हो, रैम बढ़ाते हो, तो क्या होगा, उसमें ज़्यादा कॉस्ट देनी पड़ेगी, मतलब उसका प्राइस भी बढ़ जाता है, right. 8052 also has one extra 16 bit counter timer, ठीक है। तो ये काउंटर टाइमर जो था ना, इसमें क्या बोलते हैं, एट जीरो फाइव में, फाइव वन में इतना नहीं था जितना, मतलब इसमें एक और एक्स्ट्रा डाल दिया गया है काउंटर टाइमर, किसके अंदर, 52 में। उसमें ड्यूल था, इसमें ट्रिपल हो जाएगा, ठीक है। This counter timer give more flexibility, इसकी वजह से उसको ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है।
अब देखो 8032 और eight zero three, 8031 और 32 ये दोनों भी क्या है, इसके जो 51 और 52 है ना, इसके भी अल्टर, इसके ही अल्टरनेटिव वर्जन थे। The alternative version of 8051 और 8052 is are 31 and 32। These, okay, these devices do not have any on board ROM, इसका, इनका खुद का रैम और रोम नहीं होता था, ठीक है। These are excellent devices for prototyping and low volume products. अगर कुछ आप बना रहे हो, प्रोटोटाइप बना रहे हो, उस केस में ये काम आता है आपको। फिर इसके बाद 8052 बेस, ए एच बेसिक्स, ये नया था। इसमें क्या था, ये भी देखो, इसमें सिर्फ बेसिक लैंग्वेज का यूज़ किया जाता था प्रोग्रामिंग के लिए, ठीक है। Another form of 8052 is 8052 AH basic. इसका नाम ए एच बेसिक इसलिए रखा गया क्योंकि इसमें जो प्रोग्रामिंग किया जाता था वो बेसिक लैंग्वेज यूज़ किया जाता है, जैसे A L P assembly language programming use होता ना, इसके अंदर, लेकिन ए एल पी यूज़ नहीं होता था, इसके अंदर बेसिक लैंग्वेज यूज़ किया जाता था, ठीक है। दिस मतलब जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है ना उसका नाम ही बेसिक है। This special eight zero five A, this special 8052 has basic programming language in ROM, ठीक है। इसमें बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज की जाती थी। Using basic instruction a programmer can write instruction for this 8052 rather than assembly language, ठीक है। असेंबली लैंग्वेज की जगह बेसिक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज, यूज की जाती थी इसको प्रोग्राम करने के लिए, ठीक है। तो आई होप समझ गया 8051 की सारी फैमिलीज कहाँ से स्टार्ट होती है, 48 से लेके 52 तक जाती है। उसमें 52 में एक एक्स्ट्रा आता है आपका ए एच बेसिक। ऑलराइट, उसके बाद आता है आपका what is microcontroller state 3 expanded feature of 52 and 51। ये आप खुद से पढ़ोगे तो आपको समझ जाएगा कि 52 और 51 में क्या डिफरेंस है, ठीक है। सिर्फ उसमें रैम रोम का ही डिफरेंस है। यहाँ पे देखो रैम रोम और टाइमर इवेंट जो है इसका ही डिफरेंस है। ये खुद से पढ़ सकते हो आप, जो मैंने ऊपर पढ़ा है वही सारी चीज़ें इसके अंदर भी है। Last is give the application of microcontroller, explain the various application of microcontroller. अभी हम लोगों ने बहुत सारे एप्लीकेशन पढ़े, ठीक है भैया। टाइम देखो खत्म हो गया यार। Microcontroller is single chip computer, micro computer, ठीक है। माइक्रो कंट्रोलर क्या होता है, सिंगल चिप का माइक्रो कंप्यूटर होता है जिसके अंदर पूरा एक ही चिप में सब कुछ होता है, RAM, ROM, input output port, सब कुछ होता है। They are used as a independent controller in machines as a और as a slave in distributed process. इसको आप इंडिपेंडेंट एज अ छोटा कंप्यूटर यूज कर सकते हो, जैसे वॉशिंग मशीन का एग्जांपल दिया था, बाकी जो आ, क्या बोलते हैं रिमोट में या अलग-अलग जगह पे यूज़ कर सकते हो, या फिर इसको स्लेव अगर, अगर आपको डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम यूज़ करना है तो अलग-अलग, मतलब इसको अलग, मतलब ऐसा होगा कि ये माइक्रो प्रोसेसर इसका अलग होगा और इस ये क्या करेगा, इसमें सिर्फ इनपुट आउटपुट और जो भी आ, क्या बोलते हैं डिस्प्ले करने के लिए होगा वही चीज़ें होगा, ठीक है। मतलब इसको एज अ डिस्ट्रीब्यूटेड भी यूज़ कर सकते, अलग-अलग भी यूज़ कर सकते हो या फिर इसको एज अ इंडिपेंडेंट भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है।
They are use as a machine tools, ठीक है, इसको एज अ मशीन टूल भी यूज़ किया जाता है, ठीक है, जैसे केमिकल प्रोसेसर यूज हो गया, मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स हो गया, या आपको सोफे जो सोफिस्टिकेटेड गाइडेड कंट्रोल्स होते हैं उसके अंदर, मतलब अलग अलग जगह आप इसको यूज़ कर सकते हो। मोस्टली आपने मेडिकल इंस्ट्रूमेंट्स देखा रहेगा, उसके अंदर यूज़ होता है ये, ठीक है। तो यहाँ पे आपका होता है टॉपिक खत्म। अब देखो यहाँ पे एक आया था, the instruction set of a Intel 8051 microcontroller contains total instruction. कितने टोटल इंस्ट्रक्शन कंटेन कंटेन करता है? 111, ठीक है, सगुन का 111, ठीक है। उसके बाद Intel 8085 microcontroller has कितना रैम होता है? 128 बाइट। तो यहाँ पे देखो 128 इंटू एट लिखा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप देखो यहाँ पे सारे आंसर दिए, आप खुद से कर सकते हो। ऑलराइट, यहाँ पे होता है आपका चैप्टर खत्म। तो I hope आपको सबको समझ में आया। फटाफट कमेंट में मेंशन भी कर दो यार कि सबको समझ में आया है। चैट बॉक्स में भी मेंशन कर दो सबको समझ में आया, और वीडियो को लाइक कर देना अगर आपको अच्छा लगा जितने टॉपिक पढ़ाए। और अगर, अगर, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया भाई सब्सक्राइब भी कर दो, ठीक है, थोड़ा तो सपोर्ट कर दो और दूसरों के साथ शेयर करो और उनको भी बोलो सब्सक्राइब कर, कर लो चैनल को, ठीक है, फ्री में, एकदम फ्री है। आपको सिर्फ क्या करना है, सब्सक्राइब का बटन दबाना है, that's it. Alright, सो इस वीडियो को यही एंड करते हैं, मिलते हैं किसी और वीडियो में कभी और किसी और दिन। तो bye bye and all the best all of you, अच्छे से एग्जाम देना। वेटेज बता दो सर, वेटेज।